हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब आप देख रहे हैं टेक्निकल ग्याइब कोस्ट चैनल आज देख रहे हैं इस जो यह मैं लाया हूँ अमारकर से खरीट का आइवाल का है यह तरण सब्सक्राइब करने वाला हूँ इसके सारे फीचर्स आपको दिखाऊंगा कि कैसे काम करता है कितने का मुझे पढ़ा और इसका सांद क्वालिटी क्या है सब को आपको दिखाऊंगा अन्बॉक्सिंग करके तो चले शुरू करते हैं इसकी सबसे पहली यह वाक्स आपको करते यह सारे कुछ है साती इसमें वूफर आपका 26 x 17 x 20 का रहा है सटीलाइट स्पीकर भी है इसमें मतलब दो सेटलाइट इस पीकर है और एक फूफर है इसमें साती कंट्रोल में आपको मोड वॉल्यूम पले पाउज ऑ्टॉस कें प्री स्कैन नेक्स स्कैन यह सारी चीज तो बॉक्स का भी अच्छा दिख रहा है तो लिए बॉक्सिंग करके हम देखते हैं इसके उपर सबसे पहले अब कर दिखाता हूं इसके अंदर सबसे पहले जो इसको मैं नीचे रख देता है तो और मैं फिर आपको बारी-बारी पहले तो इसको सबसे पहले इसमें मिला है रिमोट काफी अच्छा है काफी स्टैलिस रिमोट है अच्छी क्वालिक्टी का लग रहा विए क्वालिटी भी अच्छी है आईबॉल का इसको साइड में रखते हैं अब देखिए यह जो है यहमारा ऑक्स के बले यह भी साथ में देखें और यह जो कबरींग है वाइस प्लास्टिक का है और यह बूर्ट का बना हुआ यह बैक साइड जो पैनल है और इसका लुग भी काफी डिशन लग रहा है बैक साइड में यह वाल मांटिंग के लिए नहीं इसमें दिया है कुछ भी लेकिन इसका इसको हम टेवल पर रखके या फिर कहीं पर रखके इसका लूप भी काफी अच्छा आ रहा है बागी शॉन कोईटी हम देखेंगे बार में यह हमारा पहला इस व्यादा स्पीकर है नेक्स्ट को बॉक्स में से आया है वह ये यह हमारा नुट स्पीकर है ने काफी अच्छा लूप्स्ति समय वह है बुड है यह सारा अच्छा अच्छी फिनिश में अगर आप इसको देखेंगे तो इक लाशी में है यह और प्लाइक कलर बीशन लग है तो यह दूसरा मेरे स्पीकर होगे नेक्स देखिए बॉक्स में देखते हैं क्या है कि अब में चीज जो निकल क्या रही है बॉक्स में वह है यह तो यह फोड़ा सा हेवी है मैं इसको निकालता हूँ हुआ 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 है यह मैंने निकाला इस बॉक्स को मैं साइड में रखता हूँ यह हमारा वूफर यह देखी यह वूफर है अब यह करते हैं देखिए यह आईबॉल का वूफर जो की में है और इसे साथ यह दोड़ स्पीकर्स हा रहे हैं एक यह वाला तो चलिए इसकी क्या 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 क्वालिटी ही हम देख लें सबस्क्राइब लुक वाइज आप देखिए लुक कितना डिसेंट लगा इसका ब्लैक कलर रही ग्लॉसी है यह रफ में और यह साइड का आप देख रहे हैं पैनल यह वूदर है तो यह काफी अच्छी आपको दिखा सकते हों यहां पर मोड का बटन दिया हुए वाल्यूम माइनस वाल्यूम प्लस और निक्स का यहां पर है तो सारी चीज़ी यहां से भी हम कंट्रोल कर सकते और रिमोट देख देखने इन पूट के लिए दिया हुआ है यहां पर जैसे आपका पेंडाय वगर देखिए बैक साइड यह पर आउट्पूट के लिए रखा दो यहां पर और यहां पर इंपूट यहां पर इप दियाई पावर ऑन ओफ के लिए और बैक साइड भी काफी डिशन लग रहा है अब चलिए मैं इसकी साउंड क्वालिटी आपको दिखा देता हूं साउंड टेस्ट करके कि इसकी साउंड क्वालिटी क्या है अभी तक जो आपने देखा इसको एक वर फिर से आप देख लिए इसका प्रोडक्ट से और आप कोमेंट करके बताना कि आप इस प्रोडक्ट के रिव्यू से कितने सैटिसफाइड है तो चलिए साउंड करके देखते हैं अभी मैं इस स्पीकर का साउंड क्वालिटी आपको चेक करके बताता हूं मैंने अपने फोन से इसको कनेक्ट कर लिया है ब प्रोडक्ट करके बताता हूं मैं कोई और सोंग बदा के आपको देखा आता हूं जैसे यह सोंग कोई और सोंग बदा के दिखा तो आपको ताकि कोपी राइट ना रहे इसमें तो इस तरीके से आपने देखा फ्रेंड बहुत अच्छी इसकी सांग क्वालिक्टी है मुझे तो काफी अच्छे लगिया इस में इस रिमोट में बेस कंट्रोल एंड ट्रेवल सब कंट्रोल इसमें दिया हुआ है तो बेस भी काफी हाई इसका जो मैंने कुछ सौंग इसमें बजाया तो वह काफी अच्छा इसमें आ रहा है सांग तो संग क्वालिक्टी के वदर से यह बेस्ट है और इसकी प्राइसिंग के बारे मता तो यह प्राइस आपको मार्केट में आपको अच्छी क्वालिक्टी का आपका तो यह स्पीकर आईवाल का बहुत ही बेस्ट है मिलते किसी अगले वीडियो के साथ तक करें तक करें तक करें को फर वाचिंग